Facebook में अपना नाम रिब्रैंडिंग करके मेटा करी दिया है और अपना लोगो चेंज कर दिया देखके तो लगता है बस नाम और लोगो चेंज हुआ है लेकिन आप अगर एक बिजनेस पेपल हो एक फाउंडर गो फाउंडर और एनी मेंबर और एनी बिजनेस तो आपको यह जानना बहुत ही जरूडिया कि यह क्यों चेंज हुआ है The reason is आप अगर एक रिप्रेंग दिया कर देखके पास сारे लोगों का डेटा होता है जो उस्में करते हैं जो उसमें अन्रोल है सारे लोगों पर जिनका उसमें एकाउंट है सबका आपके पास जड़ा हो रहा है वो अगर हैक हो जाए किसी भी तरीके से तो यह आपका और साथ में उन सबका लॉस हो सकता है फैस्वुक ने मेटा पर अपना कुछ ट्रांसपरण नहीं किया उसको डाऊ मेमन मेता अफला में प्राइन ये से फैस्वुक था वैसा फैस्वुक भर नहीगा धार किGen पहले जब फैस्वुक अधर कंपंट भी था और सो एक साथ दोनों चीज घंट dried हो सकता था लेकिन एक security toughness थी क्योंकि वो social media था hack करने का a little bit different ways रहता था कि hack हो सकता था लेकिन अब आपका security अगर सही रहे इसलिए उन्होंने अपना सारा data meta पे रखेंगे जो things है वो सब meta से manage करेंगे एंड यह सिर्फ एक social media site रहेगा जैसा instagram है उनका ही whatsapp है उनका ही similarity ताकि आपका data safe है जैसा उनका new आया है virtual reality तो यह भी बहुत लोगों का बहुत personal data रहेगा क्योंकि उसमें आपका camera access आपका sensor access सब कुछ रहेगा आपका personal data रहेगा वो अगर चोडी हो जाए क्या क्या हो सकता है आपका सारे personal information अगर चोडी हो जाए किसना गलत हो सकता है आपका this is the thing वो a story brand थी वो जस्ट कोई चुल मचा था नाम चेंज करती है ऐसा कुछ नहीं होती बड़ा रिजन है वो एक अलग total server है जिसमें वो सब रखा रहा है safety और बहुत ही कम chances है कि वो किसी भी तरीके से रिलीक हो बाए है हो सकता है गलती हो जाती है bugs रह जाती है लेकिन उसका level जितना कम कर सके वह important है ना and this is the thing जो उनमें किया है as a founder वो उनका responsibility बनता है कि आपका data वो safe रहे है तो वो एक facebook account का हो या bank account का हो या किसी भी और आपको क्या लगता है वो सिर facebook account है तो आपका phone का और किसी चीज़ का हो उनको access नहीं है आपका contact access, आप क्या क्या करते हो, सब कुछ की access हो हमके पास आप किसको chat करते हो, क्या करते हो, क्या नहीं करते हो किसके साथ message में बात करते हो, call में किसके साथ बात करते हो सब access हमके पास है लेकिन वो safe है वोही चीज सेफ रहने के लिए वो रिप्राइटिंग के लिए लिए अगर आप एक लीडिंग मेंबर और इसी कमपनी का As I am in this field, so, मुझे ये detail में पता है, जानना जरूरी था, इसलिए मैं आने detail में शेर किया, ताकि आपको लाइफ में कभी भी ये question पूछा जा सकता है, इसी career related topic में, तब आप answer देपाऊ, अच्छे से explain कर पाऊ, this is the thing, so, आप अगर एक student भी हो, तो भी आपके लिए ये जरूरी था, and आप अगर एक business का owner हो, या कोई हो business में, तो आपके लिए बहुत ही जरूरी था, कि आपके पास ऐसा responsibility होना चाहिए, जिसके लिए लोग को शायद लगेगा, आप से लोगो चेंज कर रहो, बस नाम चेंज कर रहो, लेकिन आप बहुत बढ़ा चीज़ किया है, और एक अच्छा business वही होता है, जो देख नहीं हो, लेकिन अंदर इतना काम किया गया है, कि सामने वह simple लिख रहा है, आप कोई भी skills, practice करते हो, practice करते हो, तभी आपको हो, simply लगता है, लोग को लगता है God gifted challenge है, लेकिन वो God gifted challenge नहीं होता है, मेरे को business बनाना आता है, ये सारे बहुत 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 टाइम लगा है, लेकिन बहुत लोग को लगता है, इसको तो शायद आता होगा, आप भी सीख सकते है, सब कोई सीख सकते है, जिसने जिस field में टाइम लगा है, वो expert बन जा है, so put your time and learn these small small things, अगर एसे ही things सीखना है, तो subscribe करो, और लोग के साथ शेर कर प्लेयों, ये थे लिक अभो है, गुक्षव प्लेंट लोगा है, बोगलें गाइम के स Assistance के साथ है, टी के साथ चकोई देख है, आएम एजू वोगा है, ए aiे डिसे आ दे वाम लगा लेो है, आएम है, से साथ है, ओू अ आदेगे सार ओलोग और आपिनाम स्का ट्हांता है, झाल झाल